महज लामदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटाइब्स मॉबाइल चोरी के शक में चार लोगों ने एक युवकों की पीट पीट कर हत्या कर दी है ये संसनी खेसवारदात कलवा के भासकन नगर इलाके में हुई है पुलिस ने जाड़ियों में से मृतक के लाश को बरामत किया है और महज 12 घंटे के अंदर ही पुलिस ने चारों हत्यारों को ग्रफतार भी कर लिया है मृतक लड़के का नाम फरीद वजीद शेख है जो कलवा के अशोक नगर में रहता था और गिरफतार किये गए आरूपी आबित शेख, शोहिर मुहमद लतीफ, अलाउंतीन शेख, सर्फरोश सिराज अंसारी ये चारों भी उसी इलाके में रहते थे मगर मुबाइल चोरी के शक में इन चारों ने लाठी डंडे से मार कर फरीद को चान से बार डाला और जाडियों में उसे फेक दिया पुलिस ने जब लाश को बरामत किया तो मार लगने की वज़े से पहचान नहीं हो पा रही थी तभी पुलिस ने मृत्तक युवक के बाएं हाथ पर फरीद लिखा हुआ देखा और कलबा पुलिस ने तहकिकात शुरू कर दी महज 12 घंटे के अंदर ही इस हत्या की गुथी को सुल्जा लिया गया और आरोपियों को जिरफ्तार भी कर लिया गया है इन पर आईपीसी की धारा 302 के तहत मामला दर्श किया गया है प्रेस कांफरेंस में एसीपी वैंकेट आंजले ने इस पूरे मामले में क्या जानकारी दी है आपको सुनाते है एक शे दो आजार बावीस वनीच चारीज बजे पूलिस स्टेशन से आपको एक मेसेज आया था कि एक बॉड़ी जो है वह हमारे बासकर नगर्ब के पास जो मालूम पड़ा कि बॉड़ी है उसको जल मार लगे वाला है तो शिवाज हास्पेटर ने भेज दिया जैसा शिवाज हाटर ने उसको देख लिया तो उन्होंने गोशित किया कि एक्सपार है उसके बाद में उसको मार लगाए तो कलवा पूलिस टेशन में सियार नंबर 265 अबलिक 2022 302 कदर्ज हो गया वहां के इरिया के सब मालूमात ली यह अडेंटिफाई बोड़ी नहीं थी जैसा हमारे सिनेर पिया आवाड साब हमेरे क्राइम के पिया आजगाउकर साब लेडिज अपिया वराडे बगदा ने आवर घुगे जो क्राइम में काम करते इन अबने धाल में मालूम हो गया तो आरोप वहां पर पुस्तास करने के बाद में मालूम पड़ा कि वही के अजुब आजगे वाले रहने बच्चे लोग ए उन्हें इसको मारा है चार आरोपि नहीं उसको मारा है उसके चारों देखा था उनको आरेष्ट किया है आज ही है और खोट के सामने खढ़ा के तो उनको पास तारीक तक पूलिस कस्टरी मिली है हमारा मॉबाइल आपने चुरा लिया है और वापस करो यह कारण करके उन्हों है उसको भान ने उसको मारा है वे उसको और भोस्वार है लाकडी दंडी से मारा है इसके लिए उसको इंटर्णल ब्लेडिंग होके एक्सपाइर हुआ है और आरोपी का पास तरीक तो पुलिस कॉस्टेडिय को सब्सक्रणा मुर्त तक भी जनम से यही है कलवा एरिया में और आरोपी यहीं रहते हैं आजू-बाजू का एरिया और बाल बच्चे के साथ फैमिली के साथ खाबर रहते हैं